पूरे देश में जिस तरह Pathan film को लेकर boycott ट्रेंड चला, वहीं पहले शो में 4 लाख से अधिक टिकट बुक हो गए। आज 25 जनवरी है और आज के दिन Pathan film का पहला शो है और पहले शो के दिन Pathan film Pathan film का टिकट 4 लाख से अधिक बुकिंग हो गई थी। अब सोचने वाली बात यह है कि Pathan film का प्रचार किया गया था या Pathan film का boycott किया गया था। और तो और Pathan film जब रिलीज हो रही है उस पे 25 नए जो कोरोना काल से बंद चल रहे थे सिनेमा हॉल वो भी खुल गए हैं और Pathan film पर ताबड़तोड़ बुकिंग होने की वजह से वो सिनेमा हॉल खोले गए हैं जो कोरोना काल से बंद चल रहे थे। कहीं ना कहीं ये Pathan film उन सिनेमा हॉलों का एक संजीवनी बूटी है और आज की खबर Pathan film पे होने वाली है। लेकिन इससे पहले अपने नए दर्शकों को परिचय देना चाहेंगे। जी, मेरा नाम अमित कुमार है। आप देखना शुरू कर चुके हैं TV Samachar, जो बेबाक पत्रकारिता करता है और बेबाक खबरों को दिखाता है, गरीब मजदूर किसान बेसहाय लोगों की समस्या उठाता है। यही TV Samachar हर घर तक पहुंचता है, हर गरीब मजदूर किसान बेसहाय लोगों तक पहुंचता है। यही TV Samachar सरकार से भी सवाल करता है। सोचने वाली बात यह है कि जिसे हम बड़ी मीडिया कहते हैं वो मीडिया आखिर विलुप्त होती कहां जा रही है? क्यों नहीं बेरोजगारों की बात करती है? क्यों नहीं सरकार से सीधा सवाल करती है? क्यों विपक्षियों से सवाल करती है? सवाल तो उन बड़ी मीडिया से यह है। लेकिन आज 25 जनवरी है, आज के दिन ही Pathan film रिलीज हो रही है। Pathan film रिलीज होने से पहले पूरे देश में हिंदू संगठन boycott ट्रेंड ट्विटर से लेके फेसबुक तक चलाए थे। लेकिन सोचने वाली बात तो यह है, Pathan film की टिकट पहले शो में पहले दिन 4 लाख से अधिक बुक कैसे हो गई? और सबसे बड़ी बात तो यह हुई कि जो कोरोना काल से बंद चले आ रहे थे हॉल, वो Pathan film को देखते हुए खोले और उनकी भी टिकट बुक हुई एडवांस में। एक तरह से देखी जाए तो वो जो पहले से बंद थी सिनेमा हॉल और आज जो खुल रहा है वो कहीं ना कहीं Pathan film संजीवनी बूटी का काम कर रहा है।
हम लोग शुरू से ही देखते आ रहे हैं कि Pathan film को विरोध किस तरह मिला था, boycott ट्रेंड चला था। एक तरफ मोदी जी जहां कहते थे कि अब मुसलमानों को अभद्र टिप्पणियां बोलना बंद कीजिए, वहीं Pathan film को लेकर पूरे देश में जिस तरह विरोध प्रदर्शन चल रहा था, आज Pathan film लगता है कि पूरे देश का सबसे नंबर वन हिट फिल्म हो जाएगी। पहली बार इतना, इससे ज्यादा बुकिंग, 4 लाख से अधिक बुकिंग पहली बार केजीएफ 2 का हुआ था, जो साउथ फिल्म है, डबिंग आई थी। और था अब दूसरे नंबर पर Pathan film हो गई है, जो 4 लाख से अधिक पहले शो पर पहले दिन बुकिंग हो गई थी। और आज 25 तारीख है और शो सिनेमा घरों में चल रहे हैं। बड़े-बड़े टीवी चैनल, बड़े-बड़े मीडिया जाकर हॉल पे रिव्यू ले रहे हैं, लोगों से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि पठान कैसी लग रही है, Pathan film कैसी है। एक तरफ bycart gang पागल हो गए हैं कि कैसे 4 लाख टिकट कैसे बुक हो गई पहले, ये सोचने वाली बात है। पूरे देश में एक समय था जब बॉलीवुड का हिंदुस्तान पे कब्जा हुआ करता था, लेकिन आज बॉलीवुड कहीं ना कहीं फेल होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन देखी जाए तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि boycott ट्रेंड ये चलाता कौन है, सोचने वाली बात तो यह है। लेकिन आखिरकार Pathan film का boycott हुआ, फिर भी 4 लाख टिकट बिक कैसे गए? हमें तो ऐसा लग रहा है कि Pathan film का boycott नहीं हुआ, हमें तो ऐसा लग रहा है कि Pathan film का प्रमोशन हो गया और वही प्रमोशन Pathan film को पहले शो में पहले दिन 4 लाख बुकिंग हो गए थे और शो के टिकट नहीं मिल रहे हैं। ये हाल है। हम भी दिखाएंगे, रिव्यू लोगों से जानने की कोशिश करेंगे। आज सिनेमा हॉल के पास जाकर हम लोगों से रिव्यू लेंगे कि क्या पठान देखने लायक है या नहीं भी, लोगों से जानने की कोशिश करेंगे। यही आप लोगों से बताने आए थे कि Pathan film जिस तरह पूरे देश में विरोध प्रदर्शन हिंदू संगठनों द्वारा किया जा रहा था, आज Pathan film एक बार फिर ब्लॉकबस्टर होने की कगार पे है। कुछ अनुभवी लोगों का कहना है कि Pathan film ऐसे ही चला तो 2-4 दिनों में 100 करोड़ कमाई कर सकता है। यह हाल हो गया। सोचिए, अब जो विरोध कर रहे होंगे Pathan film को, आखिर उनके मन में आग सी लगी होगी। सोचने वाली बात है। देखिए, ऐसे बेबाक खबरों के लिए जानी जाती है TV Samachar. TV Samachar को देखना है यूट्यूब पर, सोशल साइट पे, तो यूट्यूब पर देखना है तो यूट्यूब पर जाएं और सर्च बार में लिखें एट द रेट TV Samachar, वहां से लिखकर सर्च करके सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ दें, समर्थन दें। तब तक के लिए आपसे अलविदा लेते हैं। देखते रहिए TV Samachar. नमस्कार।